Hello friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका UP Police Constable का एग्ज़ाम होने वाला है 18 फरवरी 2024 को, उसी के Reasoning के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें।
है, एक कूट भाषा में प्रिंट को छियानवे पाँच सौ बारह लिखा जाता है और फ्रॉम को आठ हज़ार छः सौ तीन लिखा जाता है। उसी कूट भाषा में प्रॉम्प्ट को का जो कोड होगा वो क्या होगा? सबसे पहले प्रिंट के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, P R I N T. P का कोड है आपका नौ, जो दिया हुआ है आपका, तो पी के नीचे लिख देते हैं नौ। आर का कोड कितना है छः, आई का कोड कितना है पाँच, एन का है एक और टी का है दो। ये आपके दिए गए हैं। अब फ्रॉम, फ्रॉम के कोड देख लेते हैं। सबसे पहले अल्फ़ाबेट लिखते हैं। अब देखिए एफ का कोड कितना दिया हुआ है आठ, आर का छः, ओ का दिया हुआ है ज़ीरो, एम का दिया हुआ है तीन। तो हमें प्रॉम्प्ट के कोड बताने हैं। तो सबसे पहले प्रॉम्प्ट के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, P R O M P T. अब इनके नंबर भी लिख लेते हैं, कैसे करेंगे तो देख लेते हैं गाइस। पी का देखिए ऊपर कोड कितना है नौ, तो पी के नीचे हम लोग क्या लिख देते हैं नौ। आर का कोड ऊपर कितना है छः, और नीचे भी देखिए फ्रॉम में भी छः है तो छः लिख दिया। ओ का कोड देखिए नीचे कितना है ज़ीरो, तो ओ के नीचे ज़ीरो लिख दिया। अब है एम की बारी, एम का कोड देखिए यहाँ पर है तीन, तीन लिख दिया। अब पी की बारी, पी का हम लोग लिख चुके हैं एक बार आगे तरफ नौ, तो नौ लिख दिया। अब है टी की बारी, टी का कोड ऊपर देखिए यहाँ पर है दो, तो दो लिख दिया। तो आपका नंबर क्या मिला नौ सौ साठ तीन सौ बानवे। तो option B is right answer. अगला आप देख रहे होंगे यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क। तो इस टाइप के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, जो तरीका पहले और दूसरे में लगता है वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पर दूसरे से पहला बनाते हैं। शेर जो है वो आपका कहाँ रहता है गुफा में, तो अस्तबल में कौन रहेगा घोड़ा, तो option A is right answer. अगला है दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें तथा उस आकृति को चुनें जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगी। प्रश्न आकृति आपकी दी हुई है और उत्तर आकृतियाँ नीचे हैं। तो यहाँ प्रश्न आकृति कैसे बनेगी, देखिए आपका जो फिगर है बिल्कुल सेम टू सेम लग रहा है। तो इसमें भी क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले यहाँ पर ये वाली लाइन पूरी कर देते हैं, ये इसको पूरा कर दिया क्योंकि सभी में ही पूरा है। और यहाँ पर ये वाली लाइन पूरी कर देते हैं गोल गोल, ये गोल बन जाएगा, हो गया क्योंकि ऊपर सभी में है गोल। और यहाँ पर देखिए एक छोटा सा सर्किल है आपका, छोटा सा यहाँ, तो यहाँ पर भी आपका छोटा सा सर्किल हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर देखिए ये है, ये डॉट है, ये लाइन है, और यहाँ पर ऊपर जब पूरी है और यहाँ पर पूरी है तो यहाँ पर भी आपकी पूरी हो जाएगी और यहाँ पर भी पूरी हो जाएगी। तो आपका ये वाला फिगर बन रहा है ये। तो इसको भी हम लोग देख लेते हैं ये किसमें आ रहा है। तो ये जो फिगर आ रहा है आपका किसमें आ रहा है, ऑप्शन ए में आ रहा है। देखिए ऑप्शन ए हो गया, मैंने आपको बना के दिखा दिया, तो option A is right answer. निम्नलिखित विकल्पों में से उस अक्षर युग्म को चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में तीसरे अक्षर युग्म से उसी तरह से संबंधित है जिस तरह से दूसरा अक्षर युग्म पहले अक्षर युग्म से संबंधित है। तो देखिए यहाँ पर जो तरीका पहले से दूसरे बनने में लगेगा वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई करेंगे। तो पी बी से हम लोग क्या बनाते हैं, यू डब्ल्यू. तो सबसे पहले अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। पी का अल्फ़ाबेट कोड होता है सोलह, बी का अल्फ़ाबेट कोड होता है दो। इससे क्या बनना है, यू और डब्लू। यू का कोड कितना होता है गाइस, इक्कीस होता है। डब्लू का होता है तेईस। डब्लू का कितना होता है, तेईस होता है। अब देखिए सोलह से इक्कीस बना तो आपका कितना जुड़ा गाइस, तो आपका जुड़ रहा है पाँच। अब दो से तेईस बन रहा है, दो से तेईस बन रहा है तो आपका पाँच घटा, पाँच घटेगा तेईस में, मतलब दो में पाँच घटाएंगे तो पीछे बैकवर्ड चले जाएंगे तो आपका पाँच घट जाएगा तो तेईस बन जाएगा। यही तरीका जे टी के अल्फ़ाबेट कोड में करते हैं। जे टी का अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। जे का कोड होता है दस, टी का होता है बीस। सबसे पहले पाँच जोड़ेंगे, दस में पाँच जोड़ा पंद्रह, अब पाँच घटा देते हैं, बीस में पाँच घटाया तो पंद्रह। पंद्रह किसका होता है, ओ का, ओ का, तो डबल ओ आपका आंसर हो जाएगा, तो option B is right answer. अगला उस आरेख को चुनिए जो दिए गए नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध को सही प्रकार से दर्शाता है। एक में कार है, दूसरे में लकड़ी है, दूसरे में चूहा है। कार, लकड़ी और चूहा, ये तीनों क्या है, अलग-अलग चीज़ें हैं। तो इसका वेन डायग्राम आपका ऐसे बनेगा। तो ये आ रहा है ऑप्शन बी में, तो option B is right answer है। जब एक दर्पण को ए बी रेखा पर रखा जाता है, देखिए ये ए बी रेखा ये है आपकी, तो नीचे दी गई आकृति की सही दर्पण छवि को चुनिए। दर्पण प्रतिबिंब से काफ़ी क्वेश्चन आ रहे हैं गाइस, तो इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसे बनेगा, तो बना के देख लेते हैं। सबसे पहले दर्पण प्रतिबिंब में क्या होती हैं, जो चीज़ें होती हैं दर्पण के बाएं तरफ, ये आपका एल हो जाएगा, इधर जब बनेगा प्रतिबिंब ये राइट हो जाएगा, तो लेफ्ट से राइट बनेगा आपका। तो जो चीज़ें जहाँ पे होंगी उसका उल्टा हो जाएगा, मतलब चीज़ें जो होती हैं वो उल्टी हो जाती हैं। तो बना लेते हैं सबसे पहले, सबसे पहले एक बड़ा सा बॉक्स बनाते हैं। और क्या करते हैं सबसे पहले, सबसे पहले ये हम लोग जो प्रश्न आकृति में ये डॉटेड लाइन जो है चार, चार जो डॉटेड लाइन है आपकी, ये कहाँ हो जाएंगी, दूसरी तरफ हो जाएंगी। तो इसको बना लेते हैं सबसे पहले, एक दो तीन और एक चार। ओके, ये तो आपका बन गया। अब देखिए दो डॉट लाइन यहाँ पर हैं, यहाँ लाइनें हैं दो, इसको भी जब इधर हैं तो ये किधर चली गई, चली जाएंगी, दूसरी तरफ चली जाएंगी। तो इसको भी बना लेते हैं गाइस। तो एक ये बन गई, दूसरी आपकी लाइन ये बन गई। ओके, अब देखिए अब दो लाइन ये हैं आपके बीच में, तो बीच वाली तो बीच में ही रहेंगी, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, बीच में ही रहने देते हैं। अब देखिए बीच में एक ये लाइन है सीधी सीधी, ये भी आपका ऐसा रहेगा। अब, अब नीचे वाला हम लोग देखते हैं डायग्राम, एक लाइन ये है और ये एक त्रिभुज है आपका, ये कहाँ चला जाएगा, दूसरी तरफ चला जाएगा। तो बना लेते हैं सबसे पहले, एक ऐसे हो जाएगा और त्रिभुज को एक बना देंगे। अब देखिए यहाँ पर नीचे वाला एक त्रिभुज है, ये भी आपका दूसरी तरफ चला जाएगा। तो कर देते हैं हम लोग, बनाते हैं, उल्टा प्रतिबिंब बनाना है तो यहाँ पर एक नीचे की तरफ त्रिभुज हो जाएगा, ऐसे आपका फिगर बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पर भी एक त्रिभुज है छोटा सा, तो ये कहाँ पर आ जाएगा, इधर तरफ आ जाएगा, दूसरी तरफ आ जाएगा, तो इसको इधर बना देते हैं। और एक ये है त्रिभुज, ये भी दूसरी तरफ आ जाएगा, तो इसको भी ऐसे बना देते हैं। तो ये फिगर आपका बन रहा है और ये कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन बी में आ रहा है। Option B is right answer. I hope आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन है, एक कूट भाषा में टेन को तैंतीस लिखा जाता है, पैम को अट्ठाईस लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में बग का कोड क्या होगा। सबसे पहले टेन को देख लेते हैं, टी ए एन, इसको क्या लिखा जा रहा है, तैंतीस। ये कैसे होगा, सबसे पहले इन सभी का अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। टी का होता है बीस, ए का होता है एक और एन का होता है चौदह। इन तीनों को हम लोग क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, तो कितना आता है, पैंतीस। लाना है हमें तैंतीस, तो इसमें दो घटा देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, तैंतीस। दो आपको याद रखना है, दो सभी में घटाना है। अब पैम को लिखा जाता है अट्ठाईस, तो पैम के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। क्या लिखा जा रहा है, अट्ठाईस। इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं, पी का होता है सोलह, ए का होता है एक, एम का होता है तेरह। इन तीनों को जोड़ देते हैं। इन तीनों को जोड़ने पर आपका कितना आता है, तीस आता है। चूँकि हम लोगों ने ऊपर दो घटाया था तो इसमें भी दो घटाएंगे तो हमें क्या मिल जाता है, अट्ठाईस। यही तरीका बग के लिए लगाएंगे तो बग के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। बी का कोड होता है दो, यू का कितना होता है इक्कीस और जी का होता है सात। इन तीनों को जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा, इन तीनों को जोड़ने पर हमें मिलेगा तीस। क्योंकि सभी में हम लोगों ने ऊपर दो में दो दो घटाया था तो इसमें भी दो घटाएंगे। तीस में दो घटाया तो आपका कितना आ गया, अट्ठाईस। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से उस संख्या को चुनिए जो निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ पर कौन सा नंबर आएगा, कर लेते हैं। देखिए तैंतालीस से इकतीस बनाया, ये आप ऐसे कर सकते हैं गाइस, डायरेक्ट स्टार्टिंग के दो नंबर को जोड़कर हमें तीसरा नंबर मिल जाता है। फिर एक नंबर को नेगलेक्ट कर देंगे, दूसरे और तीसरे को जोड़ेंगे तो हमें क्या मिल जाता है, 105। फिर दूसरा नंबर नेगलेक्ट करेंगे, चौहत्तर और एक सौ पाँच को जोड़ेंगे तो हमें क्या मिल जाता है, एक सौ उन्यासी। मतलब कंडीशन अप्लाई हो गई। फिर चौहत्तर को हटाएंगे, 105 और एक सौ उन्यासी को जोड़ देते हैं, तो जोड़ देंगे नौ पाँच चौदह की चार हासिल लगा एक आठ दो, तो आपका कितना आ गया दो सौ चौरासी। तो option B is right answer. अगला है, यदि दो चिन्हों गुणा और भाग को आपस में बदल दिया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही होगा। एक ऐसा समीकरण लेना है जिसका एल एच एस वाला पद सॉल्व करने पर वो आर एच एस के बराबर आ जाए, मतलब दोनों पक्ष आपके बराबर हो जाएं, और चिन्हों की अदला बदली की जाए, मतलब गुणा की जगह पर क्या कर दिया जाए, भाग, और भाग की जगह क्या कर दिया जाए, गुणा। तो वो समीकरण आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। अगर हम लोग ऑप्शन बी का एल एच एस वाला पद सॉल्व करेंगे, लिख लेते हैं सबसे पहले चौदह प्लस नौ divide by twenty three multiply with three, तो हमें तिरासी के बराबर लाना है। तो सबसे पहले कर लेते हैं चौदह प्लस नौ, भाग की जगह हमें गुणा करना है तो गुणा कर दिया, और गुणा की जगह भाग करना है तो भाग कर दिया। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले डिवाइड वाला पोर्शन सॉल्व करेंगे तो चौदह प्लस नौ इंटू तेईस बटे तीन ये आ जाएगा। अब मल्टीप्लाई वाला सॉल्व करेंगे तो तीन से नौ काटेंगे तो आपका कितनी बार जाएगा, तीन बार कटेगा, तो ये हो जाएगा चौदह plus three into twenty three, तेईस दूनी छियालीस, तेईस या उनहत्तर, तो चौदह प्लस उनहत्तर, तो इसको जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा तिरासी। कितना आ गया तिरासी, मतलब दोनों पक्ष आपके बराबर हो गए। तो option B is right answer. अगला है, दी गई सारणी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या को चुनें जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, तो हम लोग एक एक कॉलम को लेकर सॉल्व करते हैं। पहले कॉलम में अठारह और दूसरे कॉलम में तीस लाने का तरीका खोजेंगे, वही तरीका हम लोग आगे अप्लाई कर देंगे। तो पहले कॉलम में हमें लाना है अठारह। अठारह कैसे लाते हैं, अठारह के ऊपर कौन कौन से नंबर हैं, चार प्लस पाँच प्लस नौ, इनको जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है अट्ठारह। तो हमें अठारह मिलता है। तो देखते हैं नौ पाँच चौदह, चौदह चार अठारह, कंडीशन आपकी अप्लाई होगी पहले में। दूसरे में यही तरीका लगाते हैं। दूसरे में लाना है तीस, तीस के ऊपर कौन कौन से नंबर हैं, ग्यारह, छः और तेरह को जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है थर्टी। यही तरीका हम लोग तीसरे कॉलम में लगाते हैं। क्वेश्चन मार्क के ऊपर कौन कौन से नंबर है, उन्नीस, ज़ीरो और तीन, तीनों को जोड़ दें, जो जोड़ देंगे तो हमारा क्या आ जाता है बाईस, तो बाईस आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer.
अगला नीचे दिए गए विकल्पों में से उस उस अक्षर युग्म को चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। देखिए यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, कैसे करेंगे? सबसे पहले हम लोग सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। के से बनाते हैं एच, के का अल्फ़ाबेट कोड होता है ग्यारह, एच का होता है आठ। तो ग्यारह से आठ बना क्या हुआ? तीन घटा। अब एच से बनाते हैं ई, ई का कोड होता है पाँच, आठ से पाँच बना कितना घटा? तीन। अब देखिए बी का कोड होता है दो, पाँच से दो बना कितना घटा? तीन। तो आगे भी तीन घटेगा, दो में तीन घटाएंगे तो बैकवर्ड चले जाएंगे तो आपका पच्चीस आ जाएगा। तो पहला अल्फ़ाबेट हमें क्या मिल गया? बाई। अब सभी के दूसरे दूसरे अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। पी से बनाते हैं एम, पी का अल्फ़ाबेट कोड होता है सोलह, एम का होता है तेरह। सोलह से तेरह बनाया क्या हुआ? तीन घटा। अब एम से बनाते हैं जे, जे का कोड होता है दस, तेरह से दस बना कितना घटा? तीन। अब सात बनाते हैं, देखिए जे से जी बनाते हैं, जी का कोड होता है सात, दस से सात बना कितना घटा? तीन। पीछे सभी में तीन तीन घटा तो आगे भी तीन घटेगा, तो सात में तीन घटाएंगे तो चार, चार किसका होता है? डी का। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? बाई डी। तो option B is right answer. अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस उत्तर आकृति को चुनिए जिसमें नीचे दी गई आकृति अंतर्निहित है, आकृति को घुमाने की अनुमति नहीं है। ये आपके ऊपर प्रश्न आकृति है, एक ऐसा ऑप्शन चुनना है जिसमें प्रश्न आकृति पूरी की तरह पूरी की पूरी के पूरी तरह समाहित है। तो आपकी प्रश्न आकृति यहाँ पर है, तो उत्तर आकृति आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। क्योंकि देखिए ये आपका ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल आपका कहाँ पे मिल रहा है आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर मिल रहा है। देखिए मिल गया, मिल गई आकृति आपकी। तो option D is right answer. अगला है, दिए गए विकल्पों में से उस आकृति को चुनिए जो निम्नलिखित श्रृंखला में अगले स्थान पर आएगी। सबसे पहले आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में स्थिति आपकी यहाँ है, फिर आपकी यहाँ पर आ गई स्थिति, मतलब ये घड़ी की विपरीत दिशा में 45 डिग्री घूम रहा है। अब देखिए 45 से फिर आप देखिए यहाँ पर आ गई, फिर 45 डिग्री घूमेगा, अब देखिए यहाँ पर आ गई, फिर 45 डिग्री घूमेगा तो यहाँ पर आ जाएगी स्थिति। तो यहाँ पर स्थिति कौन से फिगर में आ रही है? तो आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। ओके, और जो पीछे जो आपके जो फिगर बने हुए हैं सेम टू सेम इसमें भी बने हुए हैं, बाकी तीन में आप देख सकते हैं नहीं मिलेंगे। तो option D is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एक कूट भाषा में ग्रेट को इससे लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में रैपिड का कोड क्या होगा? तो सबसे पहले ग्रेट के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, जी आर ई ए टी, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। जी का कोड होता है सात, आर का अल्फ़ाबेट कोड होता है अट्ठारह, ई का होता है पाँच, ए का कोड होता है एक और टी का होता है बीस।
इससे आपका क्या बन रहा है? A L Y U N. अब इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। ए का कोड होता है एक, एल का होता है बारह, वाई का होता है पच्चीस, यू का होता है इक्कीस, एन का होता है चौदह। तो देखिए सात से आपका एक बना तो क्या हुआ, छः घट रहा है। अठारह से बारह बना छः घटा, पाँच से पच्चीस बना छः घटा, एक से इक्कीस बना छः घटा और बीस से चौदह बना छः घटा, सभी में छः छः घट रहा है। तो यही तरीका रैपिड के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, रैपिड के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। R A P I D. R का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है? अट्ठारह। ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, पी का होता है सोलह, आई का अल्फ़ाबेट कोड होता है नौ और डी का होता है चार। सभी में छः छः घटाएंगे। अठारह में छः घटाया बारह आ गया, एक में छः घटा देंगे अब तो आपका आ जाएगा इक्कीस, सोलह में छः घटा देंगे तो आपका आ जाएगा दस, नौ में छः घटा देंगे तो आपका आ जाएगा तीन, अब चार में छः घटा देंगे तो आपका आ जाएगा चौबीस। इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। बारह किसका होता है? एल का। इक्कीस किसका होता है? यू का। दस होता है जे का, तीन होता है सी का, चौबीस होता है एक्स का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? Option A, option A is right answer. अगला जो क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष का है। पहला कथन है कुछ के एम है, तो के का कुछ हिस्सा आपका एम में चला जाएगा। आगे कहता है कोई टी एम नहीं है, तो कोई भी टी एम नहीं होगा, ऐसे क्रॉस बन जाएगा। निष्कर्ष कहता है कुछ टी के हैं, टी का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं, तो पहला कट हो जाएगा। दूसरा कहता है कुछ एम के हैं, तो एम का कुछ हिस्सा के में जा रहा है, तो दूसरा सही, तो इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन डी केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। अगला है उस शब्द युग्म का चयन कीजिए जिसके दोनों शब्द आपस में उसी प्रकार संबंधित हैं जिस प्रकार नीचे दिए गए शब्द युग्मों के दोनों शब्द आपस में संबंधित हैं। देखिए वृत्त का संबंध है आकृति से, मतलब जिस प्रकार वृत्त संबंधित है आकृति से, तो या ऐसे कह सकते हैं वृत्त जो होती है वो एक आकृति होती है, उसी प्रकार शार्पनर जो होता है वो लेखन सामग्री होती है। तो option C is right answer. अगला क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष का, कुछ बर्तन दिए हैं तो बर्तन का कुछ हिस्सा आपका किस में चला जाएगा? दिए में चला जाएगा। सभी दिए पेड़ हैं तो सारे दिए क्या हो जाएंगे? पेड़।
कोई पेड़ शाखा नहीं है तो कोई पेड़ क्या हो जाएगी, शाखा नहीं होगी, क्रॉस लग जाएगा। अब निष्कर्ष है, पहला निष्कर्ष है कुछ बर्तन शाखाएं हैं, तो बर्तन का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, तो पहला कट हो जाएगा। दूसरा क्या कहता है, कुछ पेड़ दिए हैं, तो पेड़ का कुछ हिस्सा आपका दिए में जा रहा है, तो दूसरा भी सही। तीसरा कहता है कुछ शाखाएं दिए हैं, तो शाखा का भी संबंध दिए से दूर दूर तक नहीं, तो तीसरा भी आपका कट हो जाएगा। मतलब इसका हो जाएगा आपका केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, option C is right answer. अगला क्वेश्चन है आपका, एक कूट भाषा में स्टेल्थ को इससे लिखा जाता है, उसी कूट भाषा में R O B N R T का कोड क्या होगा। सबसे पहले स्टेल्थ के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, S T E A L H, इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एस का कोड क्या होता है, अल्फ़ाबेट कोड उन्नीस होता है। टी का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है, बीस। ई का कितना होता है, पाँच। ए का होता है एक, एल का अल्फ़ाबेट कोड होता है बारह और एच का होता है आठ। इससे आपका क्या बन रहा है, you, x, ji, E, N और एल। इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। यू का कोड कितना होता है, इक्कीस। एक्स का कोड होता है चौबीस, जी का होता है सात, ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच, एन का होता है चौदह और एल का होता है बारह। अब देखिए उन्नीस से इक्कीस बना क्या हुआ, दो जोड़ा। बीस से चौबीस बना चार जोड़ा, पाँच से सात बना दो जोड़ा, एक से पाँच बना चार जोड़ा, बारह से चौदह बना दो जोड़ा, आठ से बारह बना चार जोड़ा। मतलब एक सीरीज चले, पहले दो जोड़ा फिर चार जोड़ा फिर दो जोड़ा फिर चार जोड़ा फिर दो जोड़ा फिर चार जोड़ा। यही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो जो पूछा गया उनके अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, R O B N R T. इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। आर का कोड होता है अठारह, ओ का अल्फ़ाबेट कोड होता है पंद्रह, बी का अल्फ़ाबेट कोड होता है दो, एन का अल्फ़ाबेट कोड होता है चौदह, आर का होता है फिर अठारह, टी का अल्फ़ाबेट कोड होता है बीस। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, दो जोड़ेंगे फिर चार जोड़ेंगे। पहले दो जोड़ते हैं तो आपका आ गया बीस, फिर अब हम लोग चार जोड़ते हैं, पंद्रह में चार जोड़ा तो आपका आ गया उन्नीस। अब दो में दो जोड़ेंगे तो आपका आ गया चार। अब चौदह में चार जोड़ देते हैं तो अठारह आ जाता है, फिर दो जोड़ेंगे अठारह में तो बीस आ जाएगा, फिर चार जोड़ेंगे तो चौबीस आ जाएगा, इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। बीस किसका होता है? टी का। उन्नीस किसका होता है? एस का। चार किसका होता है? डी का। अठारह किसका होता है? आर का। बीस होता है टी का। चौबीस होता है एक्स का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? Option C is right answer. अगला नीचे दिए गए विकल्पों में से उस संख्या को चुनिए जो निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा। यहाँ पर क्या आएगा? सबसे पहले उनहत्तर से एक सौ नौ बनाते हैं तो इसमें कितना जोड़ा जाता है? चालीस। एक सौ नौ से एक सौ उनसठ बनाया, कितना जोड़ा? पचास जोड़ा। एक सौ उनसठ से दो सौ उन्नीस बनाया, कितना जोड़ा? साठ जोड़ा। दस दस की वृद्धि हो रही है। दो सौ उन्नीस से दो सौ नवासी बना, कितना जोड़ा? सत्तर जोड़ा। दस की वृद्धि हो रही सभी में, तो आगे भी दस की वृद्धि करेंगे। सत्तर में दस जोड़ेंगे तो आपका आ जाएगा अस्सी, और इस अस्सी को दो सौ नवासी में जोड़ देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? तीन सौ उनहत्तर। Option C is right answer. तो गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।